नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Competition Community में और संग्राम सीरीज के तहत हम CG Geography में लेकर आ चुके हैं ये नेक्स्ट वीडियो और अगला जो वीडियो आधारित होगा हमारे अपवाह तंत्र पर। ड्रेनेज सिस्टम से क्वेश्चंस आप सभी को बहुत ज्यादा यहाँ पर पूछे गए हैं और जब सिलेबस चेंज नहीं हुआ था यानी कि 18 के पहले, तो सीधा-सीधा जो प्रश्न है वो एक 40 नंबर का भी पूछ दिया गया था छत्तीसगढ़ में अपवाह तंत्र। इसकी खासियत यह है कि इसमें आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि प्रीलिम्स लेवल पे हम इसको बहुत डिटेल में पढ़ लेते हैं कि कौन सी नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है, उसको मैपिंग से भी हम पढ़ते हैं कि कौन-कौन सी नदी किस डायरेक्शन में जा रही है, उसका पैटर्न क्या है, किसके साथ वो जाके मिल रही है, कौन इसकी ट्रिब्यूटरी है, इसका डायरेक्शन किधर होगा, स्लोप क्या होगा, उस पर कौन-कौन सी परियोजनाएं हैं, वो हर छोटी-छोटी चीज हम यहाँ पे पढ़ते हैं। सो, आपको उन पढ़ी हुई चीजों को ही मैपिंग के रूप में और साथ ही साथ उसको एक साथ एक ही जगह पर यहाँ पर आपको लाना पड़ेगा। और थोड़ी बहुत इसकी जो स्पेशल विशेषताएं हैं, जैसे कि हम बताते हैं कि हर एक टॉपिक में कुछ कुछ चीजें जो आपकी कॉमन रहती है, उन सब चीजों को यहाँ पर आपने मेंशन कर देनी है, राइट। चलिए, तो एक क्वेश्चन यहां पर आप देख सकते हैं कि शिवनाथ महानदी दोआब, और एक प्रश्न ऑलरेडी जो पूछा गया है वो पूछा गया है कि महानदी की उत्तरी सहायक नदियां, ये क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है, महानदी की उत्तरी सहायक नदियां, ठीक है। अल्टीमेटली अगर मैं ये कहूं कि भाई महानदी अपवाह तंत्र यानी कि महानदी ड्रेनेज सिस्टम को आपने पढ़ा तो आपको दो पार्ट में बेसिकली इसको पढ़ना होता है। और दो पार्ट की अगर यहां पर हम बात करते हैं, एक बार मैं यहां पर आपको दिखा दूं, मैं दो पार्ट में जब हम यहां पर बात करते हैं, सो आप पहले देखिएगा फॉर एग्जाम्पल ये महानदी, देन शिवनाथ की हमने यहां पर बात कर ली, ठीक है, ये निचली नदियां हो गई इसकी। फिर ऊपर से जो रिवर्स आएंगी जो इसको ज्वाइन करने वाली हैं, उत्तरी सहायक नदियों की जो बात कर रखे थे अपन। फिलहाल हमारा क्वेश्चन जो है महानदी शिवनाथ दोआब पे, फिर भी हम जो आ, एक लाइन लिखे हैं उत्तरी सहायक नदियों से संबंधित, हम उसकी यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं। तो उत्तरी सहायक नदियों में आपको बेसिक इन नदियों के बारे में बताना है जो कि इसके लेफ्ट साइड से इसको ज्वाइन कर रही है, याद रखना बेटा। इसमें आप चाहें तो शिवनाथ के बारे में भी एक सिंगल जिक्र करना होगा, बट अभी महानदी शिवनाथ में आपको इसके अंदर की नदियों को हम यहां पर बताएंगे। फिलहाल आपको ये चीज बताना पड़ेगा कि ये वाली जो नदी है, ये नदी है, ये इसको हम कह रहे हैं महानदी बोल रहे हैं, ये महानदी हो गया, ये शिवनाथ हो गया, ये शिवनाथ हो गया, ठीक है। अब ये बीच वाला जो हिस्सा है इसी को हमने बोला है महानदी शिवनाथ दोआब। ये बीच का जो सेक्शन आपको दिख रहा है, ठीक है ना, इसको अपन यहाँ पे बना लेते हैं, डोंट वरी। ये बीच का जो सेक्शन है यही क्या है, महानदी शिवनाथ दोआब, ठीक है। इस पार का जो हिस्सा है इसको हमने क्या बोल दिया? महानदी पार का मैदान, ट्रांस महानदी प्लेन्स, महानदी पार का मैदान, ट्रांस महानदी प्लेन्स। इसको हमने क्या बोल दिया? शिवनाथ पार का मैदान, ये हो जाएगा शिवनाथ पार का मैदान, ट्रांस शिवनाथ प्लेन्स। इधर वाला हिस्सा शिवनाथ पार का मैदान, महानदी पार का मैदान, ये बीच का हिस्सा महानदी दोआब। ग्रीन कलर के ऊपर की जो लाइंस दिख रही हैं ये महानदी की उत्तरी सहायक नदियां हैं, यानी कि जो नॉर्थ साइड से ज्वाइन करती हैं। और ये नीचे जो दिख रही है आपकी, जैसे कि शिवनाथ वाला हो गया, इधर और भी बहुत सारे रिवर्स आपको देखने को मिलेंगी, राइट। जैसे यहां से आपको दूध नदी देखने को मिलेगा, ये आपका दूध नदी वाला हिस्सा हो जाएगा, राइट। यहाँ से और बहुत सारे आपको रिवर्स देखने को मिलेंगे, पैरी हो जाएगी, सोंडूर हो जाएगा, आपका सूखा नाला हो जाएगा, सिलियारी हो जाएगा एंड ऑल, है ना, सिलियारी, ये सब मैं लिख नहीं रहा हूं, जस्ट आपको पता है, पैरी, सोंडूर, सूखा एंड जोंक। तो ये जितने भी रिवर्स आपके रहेंगे ये आपकी दक्षिण वाली हो रही है, साउथ से आ रही है, और ऊपर वाली जो थी नॉर्थ वाली थी। तो जब आप महानदी को पढ़ रहे होंगे उस दौरान ये सारे के सारे रिवर्स को भी आप पढ़ेंगे, मतलब है कि आपको अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मतलब सिर्फ इस सेक्शन को पढ़ने की आपको अलग से आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जब आप महानदी अपवाह तंत्र को पढ़ रहे होंगे उसी दौरान आपको इसको भी कवर करते हुए चलना है, ठीक है। आइए, तो एक क्वेश्चन ऑलरेडी यहां पर पूछा जा चुका है, ये भी एक प्रकार से क्वेश्चन आ चुका है, और अगर बड़ा और छोटा आएगा तो कैसे लिखेंगे उसकी चर्चा तो हम कर लेंगे। फिलहाल मैंने जो चीजें यहां पर आप लोगों को बता रखी है उसके बारे में आप जरूर ध्यान दीजिएगा। हमने इसको हटा देना है, ये सब अपनी को जरूरत नहीं है, क्योंकि अननेसेसरी की चीजें हमको बनानी भी नहीं है। आपको जो चीजें बनानी है वो सिर्फ और सिर्फ बनानी है इस बीच वाले सेक्शन की, ठीक है। सो यहां से आप लोग बेसिकली एटलीस्ट दो और जो रिवर्स हैं जो यहां से होकर गुजरती हैं उसको भी आप जरूर बनाइएगा। एक जो नदी यहां से आपको जो देखने को मिलेगी इस नदी के बारे में आप जरूर बना लीजिएगा। ये जो नदी तुम्हारी खारून नदी हो जाएगी, क्योंकि दोआब क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली रिवर्स को आपको बनाना है। और दूसरा जो एक और नदी यहां पर आपको देखने को मिलेगा उस नदी के बारे में भी आपने यहां पर बना लेनी है, ठीक है। ये जो नदी है तुम्हारी तांदुला रिवर हो जाएगी, ठीक है। तो ये बेसिक आपको जो दो रिवर है इसको यहां पर दोआब क्षेत्र के बारे में जब आप बता रहे हैं तो जरूर आपको बनाना पड़ेगा। और बड़े क्वेश्चन में आपको ये मस्ट है, आठ नंबर में और पंद्रह नंबर में दोनों में ये बनाना है। चार नंबर का प्रश्न आएगा तो भले आप एक बेसिक ये स्ट्रक्चर बना के छोड़ सकते हैं, मतलब ये आपका महानदी, ये आपका शिवनाथ, ठीक है, और उसके बाद बीच में आप लिख दीजिएगा ये महानदी शिवनाथ दोआब, बस इतना लिख के छोड़ सकते हैं, बीच का नहीं भी बनाएंगे तो चलेगा। किंतु आठ नंबर का जब प्रश्न आ रहा है, पंद्रह नंबर का प्रश्न आ रहा है, तो ये सारी चीजें आपने बनानी पड़ेंगी। पंद्रह में एक और जो चीजें जो है ऐड ऑन कर सकते हैं वो क्या कर सकते हैं मैं यहां पर आपको बता दूं। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक तो यहां पर लिख दीजिए जितने यहां पर स्पेशल जलाशय हैं, जैसे आपने यहां पर बता दीजिएगा, यहां पर जो आपको जलाशय मिलेगा इसका नाम हो जाएगा गंगरेल हो जाएगा, ये थोड़ा ऊपर मिलेगा है ना, क्योंकि आप नदी को जो थोड़ा सा ऐसे बना लीजिए, क्योंकि धमतरी में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप इसको थोड़ा सा और नीचे इसको ले आए, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप यहां पर इन हिल का भी नाम आप बता दीजिए, तो पहाड़ी कौन सी जाएगी जहां से निकल रही है, सिहावा, जहां से निकल रहा है आप इसका नाम बता दीजिए पेटे चुआ। ये पंद्रह नंबर में ये तो करना ही पड़ेगा, भले आठ में आप केवल रिवर्स के नाम बता दो, केवल रिवर्स के तो कोई दिक्कत नहीं है, पंद्रह में एटलीस्ट पहाड़ियों के नाम यहां पर आपने बतानी पड़ेगी। भानु प्रतापपुर, भानु प्रतापपुर, और फिर आप इसको लिख दीजिए। दो ऑप्शंस हैं, आप चाहें एक तो आप पाना बरस लिख लीजिए या फिर गढ़चिरौली लिख दीजिए, तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि दोनों को वो ऑप्शंस में लेता है, राइट। तो आप पाना बरस ऑब्लिक में आप गढ़चिरौली, हालांकि गढ़चिरौली आपको पीछे मिलेगा, ठीक है ना। तो ये आप यहाँ पे ऑब्लिक करके लिख दें ताकि पता चले कि भाई इसका यस ओरिजिन कहां पर है। और yes direction is most important, सबके लिए आपने इस प्रकार के डायरेक्शन जरूर देनी है। यहां पर अब अलग से आपको बताने की जरूरत नहीं कि सोमनाथ में जाके मिलता है एंड ऑल, उतना ज्यादा डिटेलिंग आपको करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। बेसिक एटलीस्ट इतना है कि इन नदियों का जो ओरिजिन है, इन नदियों का जो उद्गम है वो कहां से हो रहा है और ये कहां कहां पर जाके ज्वाइन हो रही है, साथ ही इनका डायरेक्शंस क्या चीज है, ये आपको एटलीस्ट यहां पर बतानी है। चूंकि दोआब क्षेत्र की हम यहां पर बात कर रहे हैं तो चाहे तो जलाशयों के बारे में भी हम यहां पर बता सकते हैं। अगेन मैं बोलूं पंद्रह नंबर के यदि प्रश्न होगा तब आप यहां पर बताना है, अदरवाइज करने की आवश्यकता नहीं है। तो आपने यहां पर बता दिया गंगरेल, लिखने की जरूरत नहीं कि महानदी पर, क्योंकि ऑलरेडी इसने आपने महानदी पर बना रखा है। यहां पर जब हम आएंगे तो इस तांदुला के अंतर्गत भी हम यहां पर बना लेंगे। आपको दो यहां पर देखने को मिलते हैं इस प्रकार से, इसका नाम हो जाएगा खुद एक तांदुला जलाशय। थोड़ा सा ऊपर यहां पर जाएंगे तो हमको देखने को मिलेगा गोंदली मिलेगा, ठीक है। थोड़ा सा और इधर जब हम चलेंगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा वो खरखरा, वो आपको यहां पर आ जाएगा खरखरा, तो आप इसको भी बना दीजिए खरखरा। और थोड़ा सा और यहां पर जाएंगे तो मटिया मोती। हालांकि आपको इस क्षेत्र में स्थित यानी जलाशयों को नहीं पूछा है, बट आप बनाएंगे तो यस, ये पंद्रह नंबर के लिए बताया ना, आठ में ये सब करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिफ्टीन जब आएगा तो आप ये सब चीजें बताना और उस दौरान लिख देना कि ये सारे के सारे प्रमुख इस क्षेत्र में पाए जाने वाले जलाशय हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इन जलाशयों का जो संबंध रहता है आसपास के इस अपवाह क्षेत्र से होता है, इन नदियों से होता है। और क्वेश्चन ही आपको जो पूछा गया है वो महानदी दोआब क्षेत्र का वर्णन करना है, अर्थात इस क्षेत्र में पाए जाने वाली जो नदी और उसके द्वारा जलाशय हैं उनके बारे में आपको यहाँ पर बताना होगा, ठीक है। तो ये बेसिक जो मैप है वो आपका यहाँ पर रेडी हो जाता है। पंद्रह नंबर के प्रश्न में इस मैप से मान के चले आपके पास तीन से चार नंबर का यहाँ पर रेडी हो जा रहा है। बाकी के जो बचे हुए जो दस नंबर हैं, ग्यारह नंबर हैं, उसके लिए हमको क्या क्या चीजें करनी है। आइए तो शुरुआत जो हम लोग यहां से कर सकते हैं, ये तो बेसिक आपका मैपिंग हो गया, ठीक है। आपको जो शुरुआत जो करनी है वो यहां से करनी है कि शिवनाथ महानदी दोआब, किसको अंतर्गत आएगा? ये आ जाएगा महानदी बेसिन का एक प्रमुख हिस्सा। It is the major part of Mahanadi basin, ठीक है। तो महानदी बेसिन का एक प्रमुख हिस्सा है जिसके अंतर्गत शिवनाथ, इसके अंतर्गत शिवनाथ और महानदी के, शिवनाथ और महानदी के बीच का अपवाह क्षेत्र आता है। शिवनाथ और महानदी के बीच का अपवाह क्षेत्र यानी कि drainage area of, drainage area of या drainage area between the Mahanadi and Shivnath, it is known as Mahanadi Shivnath Doab. एकदम सिंपल है, हम दो आब का मतलब होता है दो यानी कि नंबर आपके दो फिगर, और आब का मतलब होता है जो नदियां या जो जलधाराएं होती है, तो दोनों के बीच का हिस्सा हो जाएगा महानदी शिवनाथ दो आब, राइट। इसके बाद लिखेंगे यह जिले पे अभी तो आएंगे, बट उसके पहले हम एक और जो बेसिक चीज हम बताना चाहते हैं कि भाई महानदी शिवनाथ दो आब है, तो ये देखिए इसको हमने महानदी पार का मैदान कहा है, इसको हमने शिवनाथ पार का मैदान कहा है। तो लिखने के दो तीन तरीके हो सकते हैं। क्या कह सकते हैं कि यह महानदी पार के मैदान और शिवनाथ पार के मैदान के बीच स्थित है, हम यह कह सकते हैं। दूसरा हम यह भी कह सकते हैं, मतलब ये दोआब रीजन की बात कर रहे हैं, हम यह भी कह सकते हैं कि इसके पूर्व में महानदी पार का मैदान है और इसके पश्चिम में आपका शिवनाथ पार का मैदान है। उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको आप जरूर याद रखिएगा। ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ईस्ट है और ये आपका वेस्ट है। तो आपने देखा यहां पर आपको क्या दिख रहा है, ये महानदी शिवनाथ दोआब है। आप बताएं कि पूर्व दिशा में महानदी पार का मैदान है, जबकि इसके पश्चिम में कौन सा है, शिवनाथ पार का मैदान है। ये आप यहां पे बता सकते हैं, सिंपल है, क्योंकि शिवनाथ के पश्चिम में ही शिवनाथ पार का मैदान और महानदी के पूर्व में महानदी पार का मैदान। आप इसको वर्ड में भी यहां पर लिख सकते हैं, ठीक है, कि इसके पूर्व में in the eastern side there is a Shivnath या ट्रांस शिवनाथ प्लेन, शिवनाथ पार का मैदान है, और पश्चिम में and in western side there is a sorry पूर्व में महानदी पार ना, पूर्व में महानदी पार का मैदान है और पश्चिम में शिवनाथ पार का मैदान है। The Mahanadi transplain is in eastern side and Shivnath transplain, Shivnath पार का मैदान इसके पश्चिम यानी कि वेस्टर्न साइड में। ये आपने बता दिया, ठीक, ये बेसिक चीज आपने यहां पर बता रखी है। फिर हम चलते हैं कि भाई ये जो क्षेत्र है मुख्यतः किन जिलों में विस्तारित है। देखिए ऐसे तो आप देखेंगे तो बेसिक चीज आपने इतना समझ लिया है कि जहां पर दोनों नदियां प्रवाहित हो रही है उसके बीच का हिस्सा होगा, तो जो जिस जिलों से प्रवाहित हो रहे हैं उनके हल्के फुल्के हिस्से तो आएंगे, बट ऐसे जिले जो लगभग लगभग संपूर्ण रूप से इनके बीच आ रहा है वो कौन कौन से है ना। तो जो मेन जिले मुख्य जिले, तो मुख्य जो जिले हैं जो इसके अंतर्गत आएंगे, जो डायरेक्टली इसमें आ रहे हैं, वो हो जाएंगे दुर्ग के अंतर्गत आने वाले, यानी कि जो ओल्ड दुर्ग हमारा हुआ करता था, अभी तीन पार्ट में हो चुका है, तो वो तीनों पार्ट आएगा, मतलब दुर्ग इटसेल्फ आएगा, दुर्ग खुद आएगा, इसके अलावा आपका बालोद आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि बालोद का कुछ हिस्सा उधर चला जाएगा, महानदी खुद यहां से फ्लो होता है, मैंने आपको बताया था। जो जो प्रसिद्ध स्थल है जिसको हम लोग देखते हैं ओना कोना करके, याद रखिएगा ये क्वेश्चन भी आ सकता है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आपको लगेगा जरूर ओना कोना जो है वो बालोद जिले के अंतर्गत आता है, जबकि वो बना हुआ है बिल्कुल कहां पर, गंगरेल के एकदम बॉटम साइड में बना हुआ है, बट वो बालोद जिला के अंतर्गत काउंट होता है, ठीक है। चलिए, सो दुर्ग हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा आपका बालोद, बालोद के बाद आपका बेमेतरा, ये एकदम बेसिक्स हैं जो इसके अंतर्गत आएंगे, और है रायपुर और बलौदा बाजार। बलौदा बाजार हाफ है, आधा नीचे आधा ऊपर है, तो बलौदा बाजार जिनकी मुख्य जो जिले हैं इसके अंतर्गत आ रहे हैं। थोड़ा बहुत हल्का फुल्का आपको रायपुर सॉरी महासमुंद और हल्का फुल्का आपको धमतरी भी देखने को मिलेगा। ये बेसिक है, इतने आपके मुख्य हैं और ये अन्य के अंतर्गत आप यहां पर रख सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक आपकी जो जिले हैं जिस पर इनका विस्तार आपको देखने को मिलेगा, ठीक। इसके बाद हम चलते हैं, हमने इनके बारे में बता दिया, अभी तो हम इसके अंदर की जो चीजें हैं उनका वर्णन करेंगे, देन एक्स्ट्रा चीजें हमको क्या लिखनी होगी उसके बारे में भी हम बताएंगे। पहले जो बेसिक चीजें हम उसको यहां पर बता रहे हैं, फिर उसके अंदर की जो चीजें और एक्स्ट्रा जो वैल्यू एडिशन करेगी आपके आंसर को, उसको भी हमको यहां पर बताने हैं, ठीक है। तो मुख्य जिलों के बारे में आपने बता दिया। अब आपको भी आप क्या बताना है कि इसके अंतर्गत आने वाला या अपवाह क्षेत्र, अपवाह क्षेत्र, ठीक है। तो अपवाह क्षेत्र में आने वाली नदियां, तो कौन कौन सी नदी है? एक तो खुद शिवनाथ है ही, तो शिवनाथ का ओरिजिन कहां से हुआ है चाहे तो आप इसके बारे में बता दें। फिर क्या दिख रहा है आपको, महानदी, ये तो है ही, महानदी का ओरिजिन कहां से हुआ है ये भी आप यहां पर बता दें। फिर जो दो बेसिक चीजें आपने यहां पर बतानी है वो कौन कौन सी चीज है, अगला है नेक्स्ट पेज में अपन ले रहे हैं। फिर यहां पर आपने बता देना है खारून के बारे में, और आपने बता देना है यहां पर जो नेक्स्ट नदी है तांदुला, इनके बारे में। तो खारून के बारे में बताइएगा कि बालोद जिले का जो पेटे चुआ हिल्स है यहां से इसका उद्गम हुआ है, क्योंकि आपको बताना पड़ेगा ना भाई उस दोआब क्षेत्र की विशेषता बता रहे, तो एक दो लाइन तो आपको बताएंगे कि खारून नदी का उद्गम जो है पेटे चुआ स्थल से हुआ है और पेटेचुआ की पहाड़ी से हुआ है, और यह नदी रायपुर जैसे शहर के किनारे से होते हुए यह सोमनाथ में शिवनाथ नदी को मिल जाती है। इतना बेसिक आपने बताना है, मतलब इसका उद्गम इनडायरेक्टली हमने क्या बताया, इसका उद्गम, और इसका फिर क्या बताना है, कहां पर यह विसर्जन हो रहा है या कहां पर यह ज्वाइंट हो रहा है, मिलन, विसर्जन या फिर मिलन, कॉन्फ्लुएंस, इसी को हम बोलते हैं कॉन्फ्लुएंस। तो आपने बता दिया कि भाई ये शिवनाथ में, जिस जगह का नाम क्या है, सोमनाथ, किसमें जाके मिलेगा ये, शिवनाथ में जाके मिल जाएगा, ठीक। सेम फॉर आपने बता देना है तांदुला, तो तांदुला का ओरिजिन उद्गम यहां पर आपने बता देना है भानु प्रतापपुर, भानु प्रतापपुर। फिर आप बताएंगे गुंडरदेही जैसा एक जो सिटी है, जैसे कि आपने यहां पर रायपुर मुख्य शहर के बारे में बताया, वैसे ही गुंडरदेही जो शहर है वो किसके किनारे है? तांदुला के किनारे है। और यहां से यह राजनांदगांव के पहले, मतलब नांदगांव नहीं जाती, नांदगांव के पहले ही यह अगेन शिवनाथ नदी में मिल जाती है। किससे मिल रही है? शिवनाथ। और खासियत क्या है, ये दोनों के दोनों देखो, शिवनाथ दोआब के बीच आने वाली नदियां हैं और दोनों के दोनों ही नदी ही शिवनाथ में मिल रही है, ना कि महानदी में। यह भी एक खासियत है। दूसरा हम यह भी देख रहे हैं कि दोनों के दोनों शिवनाथ को किस दिशा में ज्वाइन कर रही है। आप देख पा रहे हैं कि ये शिवनाथ इस प्रकार से जा रहा है, तो ये शिवनाथ में एक इधर और एक इधर, तो बेटा शिवनाथ का डायरेक्शन इधर हुआ और ये यहां से और ये यहां से ज्वाइन कर रही है। इसका नाम क्या था? तांदुला, और ये कौन सा था? खारून। ठीक है, तो शिवनाथ इधर चल रहा है, तो आप देख पा रहे हैं डायरेक्शन इधर है और ये इस साइड से आ रहा है, इसका मतलब कौन सा हैंड हो गया? ये तुम्हारा राइट हैंड हुआ। मतलब तुम इधर चल रहे हो और ये नदियां देखिए इधर से आ रही है, तो ये मेरा कौन सा हैंड हो गया? ये मेरा राइट हैंड। आप सीधा देखिएगा, this is my right hand, मेरा डायरेक्शन इधर है और ये नदियां ऐसे ज्वाइन हो रही है, सो ये मेरा राइट हैंड हुआ। अगर मैं ऐसे जा रहा होता और ये नदियां इधर से आ रही होती, सेम अगर डायरेक्शन में चेंज कर देता तो क्या होता? तुम्हारा लेफ्ट होता। तो ये दोनों को दोनों राइट साइड से, यानी कि दाहिने तरफ से किसको ज्वाइन करती हैं? शिवनाथ को ज्वाइन करती हैं। ठीक, ये बेसिक चीजें आपने यहां पर बता दी। अब आपने इन दोनों नदियों के बारे में बता दिया, इस क्षेत्र में स्थित प्रमुख जलाशयों के बारे में भी आपने बता देना है। किसके बारे में? जलाशय, या जिसको हमने रिजर्वायर के रूप में जाना है। तो यहां पर मैपिंग में मैंने ऑलरेडी दे रखा है, अलग से मैं लिखने की जरूरत नहीं है। तो ऑलरेडी यहां पर हम कहां गया भाई हमारा मैपिंग, हाँ ये यहां पर हमने ऑलरेडी इसको बना रखा है, तो अलग से आपको और लिखने की या करने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। चाहे तो आप वहां पर बना सकते हैं कि यस, ये ये जो आपके जो क्षेत्र हैं, जलाशय जो हैं, इस शिवनाथ दोआब मैदान के अंतर्गत आते हैं। ये चीजें आपने यहां पर मेंशन कर दी, ये चीजें आपने यहां पर बता दी। ठीक, आइए अब हम और चीज जो देख लेते हैं जो हमको यहां पर देखना है। इतने चीज करने के बाद, मतलब इतने में आपका जो कंटेंट है लगभग लगभग आठ नंबर का रेडी हुआ है, अभी और बाकी चीज भी इसमें करनी है। मतलब इतनी सारी चीजें लिखेंगे बड़े प्रश्नों में तब आपको आठ नंबर के लायक विथ मैपिंग और जितनी चीजें मैंने बताई अभी आठ तक का ही आपका रेडी हुआ है, यानी कि आधा रेडी हुआ है। अब एक्स्ट्रा चीजें और जो हमको यहां पर वैल्यू एडिशन करनी है, जो हमारे आंसर को अब आगे लेकर जाएगा, उसमें हमने क्या क्या चीजें ऐड करनी है। आइए यहां पर हम देख पा रहे हैं, सबसे पहले हम देख लेंगे इस क्षेत्र का औसत ऊंचाई कितना हो जाएगा, ये हमको लिखना है। क्योंकि जरूरी थोड़ी कि अगर भाई कोई कोई क्षेत्र जहां से नदी निकल रही है या नदी आपकी प्रवाहित हो रही है तो वो आपका बिल्कुल मैदानी एरिया होगा, जरूरी नहीं है। ये तो है, ये मैदानी क्षेत्र है, डेफिनेटली मैदानी क्षेत्र है, लेकिन मैं बोलूंगी इट्स नॉट नेसेसरी, जरूरी नहीं है। तो आपने बताना है कि सबसे पहले औसत ऊंचाई और क्षेत्र के बारे में, तो आपने बता देना है कि 220 मीटर से 300 मीटर क्या है, ये औसत ऊंचाई है और यह एक मैदानी क्षेत्र है, इट्स अ प्लेन एरिया।
जैसे यदि प्रश्न यह आता है कि भाई जो केलो रिवर वाला जो रीजन है, है ना, या यूं कहूं मैं कि हसदेव का आधा से ज्यादा जो क्षेत्र है वो आपका पहाड़ी क्षेत्रों में है, ये वो तो कोरबा आने के बाद जो है आपको या शिवनाथ में मिलने के समय आपको मैदानी क्षेत्र दिखेगा, but most of the time जो है वो पहाड़ी क्षेत्रों में प्रवाहित होती है, जहां से वो निकलती है और जिन क्षेत्र से बहते हुए आती है, तो मोस्ट ऑफ द जो रीजन है वो आपका हिली रीजन है, ठीक है। थोड़ा बहुत जो अंतिम जो क्षेत्र है वो आपको वहां पर मैदानी मिलेगा, बट इन लोगों के केस में उल्टा है, मोस्ट ऑफ द केसेस में ये जो है आपके मैदानी क्षेत्र में, दोआब रीजन तो मोस्ट ऑफ द रीजन है वो आपका मैदानी क्षेत्र, इसलिए औसत ऊंचाई हमने यहां पर बता दिया 200 से 300 मीटर, जो कि मुख्यतः आपको लिखना है, मुख्यतः mainly it is a plain region, मुख्यतः यह कैसा क्षेत्र है, एक मैदानी क्षेत्र है, mainly this is a plain region, ठीक है। औसत ऊंचाई के बाद आप चाहे तो ढलान को भी बता दें, ढाल को भी बता दें कि इनका ढलान जो है वो स्लोप जो है वो किधर है। तो सिंपल सी बात है, मैप देखो बेटा, मैप देखोगे तो आपको नजर आ जाएगा इसका स्लोप जो है वो उत्तर दिशा की ओर है, slope is in north direction. आप देखिए ये पूरी की पूरी जो नदियां हैं इधर चल रही हैं, सीधा सीधा चल रही हैं, उसके बाद भले जाके इधर मुड़ रही, तो मुड़ रही उसकी कहानी नहीं है ना, मुझे तो ये बताना है कि इधर इस क्षेत्र की जो नदियां हैं वो किस ओर बह रही हैं, तो आपने बताना है कि उत्तर दिशा की ओर है, तो आपने बता सकते हो कि इनकी जो ढलान है वो उत्तर दिशा की ओर है, स्लोप जो है वो किधर है तुम्हारा, उत्तर दिशा की ओर, नॉर्थ डायरेक्शन, ठीक ना। चले इसके बाद हम देख लेते हैं आगे, ढलान के बाद हमने बात कर ली, ठीक। इसके अलावा अब हमको क्या क्या चीजें बतानी, मतलब ये तो हम बेसिक चीज इसके ज्योग्राफिकल चीजों को हम यहां पर बता रहे हैं, चाहे तो हम यहां बता सकते हैं कि विशेष रूप से किस प्रकार की चट्टानें यहां पर पाई जाती हैं, ये वाला जो क्षेत्र होता है उसमें ज्यादातर किन प्रकार की चट्टानें मिलेंगे, ये भी हम यहां पर बता सकते हैं। तो मिक्स्ड आपको देखने को मिलेगा, ज्यादातर जो है वो आपको कड़प्पा क्रम का मिलेगा, लेकिन थोड़ा बहुत आपको धारवाड़ भी मिलेगा। रीजन इज दैट कि दिल्ली वाला जो रीजन है वहां पर आपको लोह अयस्क वाला क्षेत्र मिलता है और वो कहीं ना कहीं धारवाड़ क्रम की चट्टानों के अंतर्गत आता है, तो थोड़ी सी धारवाड़ चट्टानें और ज्यादातर आपको कड़प्पा क्रम की चट्टानें देखने को मिलेंगी। तो चट्टानों के बारे में भी आप यहां पर बता दीजिए, मुलायम चट्टानें होंगी और ये कड़प्पा क्रम की चट्टानें अधिकांश, most of the rock are from Harappa, Kadappa group of rocks, not Harappa, it's Kadappa. फिर यहां पर आपको बता देना है मिट्टियां, जब चट्टान बता रहे हो तो आपको मिट्टी बतानी पड़ेगा। देखिए बेटा अगेन मैं बोल रहा हूं ये सब तब करना है जब आपको क्वेश्चन एक बड़े पैटर्न में आएगा, बड़े रूप में दिया जाएगा। बहुत सारे बच्चे इसको अदर वे में ये ऐसा ले लेते हैं, अच्छा इसमें से कुछ भी लिख देंगे दो नंबर चार नंबर में, नहीं, दो नंबर के लायक क्या है मैं एक बार फिर से लास्ट में रिकॉल कर दूंगा, चार में क्या है, आठ में क्या है, पंद्रह में क्या है। जितनी चीजें हम मुश्त एक मुश्त एक साथ लिख रहे हैं वो पंद्रह नंबर के लायक है। दो चार आठ में क्या होगा मैं फिर से एक बार रिकॉल कर दूंगा, फिलहाल हम इसको बता देते हैं। मिट्टी सॉइल में आपको यहां पर बताना है, ज्यादातर जो मिट्टी यहां पर मटासी मिट्टी आपको देखने को मिलेगी, most of the soil is matasi kind of soil are there. तो यहां पे ज्यादातर जो मिट्टियां हैं वो कैसी मिट्टियां हैं, मटासी मिट्टी है। इसीलिए हमको यह भी बताना है कि यह जो क्षेत्र है वो फसल उत्पादन की दृष्टि से कैसा है। यह जो क्षेत्र है फसलों के बारे में भी आपने बता देना है, फसल उत्पादन की दृष्टि से कैसा है, उपजाऊ है ये।
और चूंकि आपने देखा है कि धमतरी जैसे जो क्षेत्र हैं आपके दुर्ग बेमेतरा वाला रीजन ये ठीक ठाक है यहां पर भी, है ना। तो यहां पर खेती के लिए, खेती के लिए उपयुक्त दशाएं हैं, यहां पर ठीक ठाक खेती करी जाती है, खेती के लिए उपयुक्त दशाएं हैं, ये चीज आपने यहां पर बता दी। अब हम चलते हैं थोड़ा सा जंगलों के बारे में। तो आपको देखो भले जंगल नहीं है लेकिन आपको बताना है कि वनों की उपलब्धता यहां पर बहुत कम है। नहीं है मत बोलना, वन जो है वो बहुत कम है। रीजन इज दैट जैसे आप बालोद रीजन में जाएंगे तो वहां पर आपको थोड़ा बहुत जंगल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आप थोड़े से जब नीचे महासमुंद वाले क्षेत्र में जाएंगे तो हल्का फुल्का आपको वहां पर भी देखने को मिलेगा, मतलब ज्यादा नहीं है। बलौदाबाजार में भी कसडोल वाले जो रीजन है हल्का फुल्का आपको वहां पर मिलेगा, ज्यादा नहीं मिलेगा। तो वनों की मात्रा क्या है, बहुत कम है, तो आप बता सकते हैं। और कहां कहां पर है उसके बारे में बताना, बिल्कुल नहीं है मत बोलना भाई, वो दुर्ग जिला बोल देता या फिर सिंपल उस पर्टिकुलर रीजन रायपुर जिला, ऐसा तब बताना कि हाँ वहां पे वन नहीं है, पर चूंकि दोआब रीजन में आ रहे तो थोड़ा बहुत तो वन आपको डेफिनेटली वहां पे देखने को मिलेगा। तो वनों की मात्रा बताना कि भाई यहां पर वन जो है वो बहुत कम है। अब हम यहां पर चलते हैं सीधा सीधा, कृषि भी हो गया, यहाँ की जनसंख्या की हम यहां पर बात कर लेते हैं। इस क्षेत्र में जनसंख्या घनत्व कैसा है, तो आपने बताना है कि भाई ये जो दोआब रीजन है ना, तो बाकी जो क्षेत्र हैं या बाकी रिवर वाले जो रीजन है उनकी तुलना में यहां का जनसंख्या घनत्व उच्च है। कारण यह है कि भाई जितने आपके दुर्ग, रायपुर एंड ऑल ये वाले जो रीजन है इसी के अंतर्गत आ रहे हैं, जनसंख्या घनत्व यहां पर उच्च है। शिक्षा यानी कि साक्षरता का स्तर भी यहां पर कैसा है, उच्च है। और साथ ही साथ यहां पर उद्योग, साक्षरता का स्तर भी कैसा है यहां पर उच्च है। उद्योग भी यहां पर बहुत सारे हैं, उद्योगों की यहां पर क्या है, भरमार है। Dominance of industries are there, बहुत सारे और बहुत बड़े बड़े औद्योगिक क्षेत्र इसके अंतर्गत आते हैं। तो उद्योगों की यहां पर क्या है, भरमार देखने को मिलेगा। साथ ही साथ मैदानी क्षेत्र होने के कारण, प्लेन एरिया होने के कारण यहां पर परिवहन सुविधाओं का भी विकास हुआ है। ये मैंने कहा ना, ये बड़े प्रश्नों के लिए छोटे में आपको नहीं लिखना है। परिवहन सुविधाओं का विकास मतलब इन क्षेत्रों में ठीक ठाक आपको ट्रांसपोर्टेशन देखने को मिलेगा। तो इतना ही आपने करना है। यदि कोई बड़ा प्रश्न आपको पूछा जाता है 15 नंबर के लायक अगर पर्टिकुलर उस क्षेत्र से संबंधित चीजें आपने पूछ दी है तो इन सब। अच्छा, इसके अलावा यहां पर जैसे हमने जलाशयों की हमने बात करी, तो जलाशयों में आप चाहें तो परियोजनाओं को भी डेफिनेटली आप यहां पर बना सकते हैं, है ना। अपवाह क्षेत्र में हमने यहां पर देखा तो जो परियोजनाएं जलाशय के अलावा, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारी परियोजना उसी में ही आ जाती, तो जितने भी यहां पर परियोजना होंगी प्रोजेक्ट होंगे, मल्टीपर्पस बहुउद्देशीय परियोजना, इसको भी आपने यहां पर ऐड ऑन कर लेना है। गॉट इट? तो आइए एक बार मैं फिर से आपको बता दूं कि दो, चार और आठ, पंद्रह में किस प्रकार से इनका सॉल्यूशन हमने देना है। दो नंबर का जब प्रश्न आएगा कि शिवनाथ दोआब, सॉरी शिवनाथ महानदी दोआब के बारे में लिखें, तो शुरुआत केवल यहीं से करनी है कि भाई यह महानदी बेसिन के अंतर्गत शिवनाथ और महानदी के बीच का अपवाह क्षेत्र है, ठीक है, जो कि विशेष रूप से पूर्व में महानदी के पार का मैदान और पश्चिम में शिवनाथ पार के मैदान से घिरा हुआ है। इसके अंतर्गत मुख्य ये जिले आते हैं। कहानी खत्म, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। चार नंबर का प्रश्न आएगा तो इतनी सारी चीजें लिखने के बाद आपको यह भी बताना है कि इस अपवाह क्षेत्र में इस नदियों के अलावा, इन नदियों के अलावा, है ना, मतलब इतना आपने बता देना है। तो इस अपवाह क्षेत्र में इन नदियों के अलावा हमारे पास खारून और तांदुला नदी भी है, और साथ ही साथ यह जो नदियां हैं यहाँ यहाँ पर ये ज्वाइन कर लेती हैं। इसके अलावा एक लाइन और चाहे तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि यह क्षेत्र जो है कृषि की दृष्टि से अच्छी मानी जाती है, या फिर यहाँ पर धान का उत्पादन ठीक ठाक होता है। चार नंबर के प्रश्न में सिर्फ ये दो और तीन लाइन आपको ऐड ऑन कर लेनी है। आप अभी भी चाहें तो सिंपल एक मैपिंग, नॉर्मल मैपिंग आप यहां पर बना सकते हैं, जैसे इस प्रकार का ये मैपिंग दिख रहा है, है ना, केवल आप ये मैपिंग यहां से महानदी, यहां से शिवनाथ और बीच में लिख दीजिएगा महानदी शिवनाथ दो, आप इतना कर सकते हैं सिर्फ चार नंबर के प्रश्नों में, उससे ज्यादा करने की आवश्यकता नहीं है। आठ नंबर का क्वेश्चन आएगा तो इतनी सारी चीजें तो लिखनी ही है, उसके अलावा आपने यहां पर बता देना है कि यह जो क्षेत्र है इसकी औसत ऊंचाई कितनी है, ठीक है ना, इसका आपको यह बता देना है कि इसका ढलान उत्तर दिशा की ओर है, और आपको यह बता देना है कि फसलों में यह धान की खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती है। और उसके अलावा आपको मैपिंग में थोड़ा सा एनहेंस यहां पर करना है। मैपिंग जब हम आएंगे तो ये महानदी को पूरा बनाना है, खारून को बनाना है, तांदुला को बनाना है और शिवनाथ को बनाना है। इनके ज्वाइन स्थल कहां कहां पर मिलन स्थल है वो आपने यहां पर बना देने हैं, ठीक है। इतना हमको आठ नंबर के लायक के कंटेंट में करना है। पंद्रह नंबर का जब प्रश्न यहां आता है तो यहां पर ये सारी चीजें एज इट इज बनाने के अलावा आप जो है ये हिल्स जहां जहां से इनका उद्गम हुआ है, जहां जहां से इनका ओरिजिन हुआ है, आप उन पर्वतों के नाम लिखें। पर्वत के अलावा चाहें तो जहां जहां पर एग्जैक्टली वो लोकेटेड है, झीलों के नाम है या स्थानों के नाम है, वो भी आप यहां पर डाल सकते हैं। जहां जहां पर जो जो जलाशय हैं आप उन जलाशयों के नाम आप डालिएगा। जब आप यहां पर इन नदियों के बारे में लिख रहे होंगे यहां पर, है ना, जैसे नदियों के बारे में जब आप बताएंगे इन नदियों के बारे में, तो इन नदियों को प्रॉपर कहां से निकला हुआ है, कहां पर जाके मिलता है, वो आप पूरा डिटेलिंग यहाँ पे बतानी है। दूसरा आपने यहाँ पर यह भी बतानी है कि इन नदियों के किनारे स्थित प्रमुख शहर कौन कौन से हैं। इतना सारा चीज करेंगे तो आपका यहां से बारह से तेरह नंबर के लायक कंटेंट रेडी हो जाएगा। बचे हुए जो दो नंबर है उसमें और जो चीजें आपने यहां पर करनी है जो मैंने यहां पर बताई, औसत ऊंचाई के अलावा, ढलान के अलावा आपको यहां पर चट्टानों के बारे में बताना है कि कौन सी चट्टानें, मैंने बताया ना औसत ऊंचाई और ढलान जो है और फसल जो है, इसको आठ वाले में रखना है। पंद्रह के लिए जब आएंगे तब हम इस पर आ जाएंगे, चट्टानों पर आ जाएंगे, वनों पर आ जाएंगे। मतलब इसमें आठ नंबर में आप चट्टान, वन और जनसंख्या, साक्षरता, उद्योग, इन सब चीजों को नहीं डालिएगा। आप जब 15 नंबर में आएंगे तब इन चीजों को डालिएगा, है ना। ढलान तो रहेगा ही रहेगा। औसत ऊंचाई हमने ऑलरेडी बता दी है, मुख्यतः मैदानी क्षेत्र ये भी हमने कह दिया है। आपको चट्टान में कड़प्पा क्रम की अधिकांश चट्टानें यहाँ पर देखने को मिलती है और यह भी आप बता सकते हो, इसलिए यहाँ पर चूना पत्थर, खनिज की बात मैंने यहाँ पर करी नहीं है, बट यस आप यहाँ पर जरूर बता सकते हैं चूना पत्थर की प्रधानता यहाँ पर इस क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि बलौदा बाजार वाला जो रेंज है वो चूना पत्थर के लिए जाना जाता है। मिट्टी में आपने वहां पर बता देना है मटासी मिट्टी, इसलिए फसल जो है वो धान वगैरह की खेती के लिए उपयुक्त होता है। वनों की मात्रा बहुत कम पाई जाती है as compare to other region. जनसंख्या घनत्व तो यहाँ पर उच्च होगा क्योंकि दुर्ग रायपुर जैसे जो क्षेत्र हैं वो हाई पॉपुलेटेड एरिया आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, इसलिए साक्षरता भी उच्च रहेगी। साथ ही साथ उद्योगों का यहाँ पर भरमार है, चाहे तो आप उद्योग जो धंधे हैं उद्योगों के जो नाम है वो लिख सकते हैं। आपके जो है लौह उद्योग, साथ ही साथ आपके जो सीमेंट उद्योगों की प्रधानता यहां पर देखने को मिलती है। आपको यह भी बताना है मैदानी क्षेत्र होने के कारण यह जो रीजन है वो परिवहन सुविधा की दृष्टि से भी अधिक विकसित है। इस प्रकार से आपको किसी एक सेक्शन को जो नदियों पर आधारित होगा, मतलब देखिए यहां पर मैंने दोनों चीजें कर दी, जैसे कि मैंने प्रॉमिस करा था, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि ऐसे क्वेश्चन जो फिजिकल ज्योग्राफी से हैं उसका इंपॉर्टेंस हम कैसे इकोनॉमिकल ज्योग्राफी के साथ लेके चलें, ये हमको यहां पर बताना है। तो इस प्रकार से वैल्यू एडिशन करते हुए आपको आंसर लिखना है। उम्मीद करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे, आपको अच्छा लगा। अब आप क्या करिए, देखिए आप लोग करते नहीं है, जब आप वीडियो लेक्चर्स देखते हैं ना, एंजॉय करते हैं, तो आप लोगों को करना क्या चाहिए कि भाई यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है, यदि आपको अच्छा लग रहा है, तो सबसे पहले तो आपको लाइक बटन दबा देना है। लाइक के बाद आप, क्योंकि देखिए इतने सारे आप हो नहीं सकता कि आप एक अकेले पीएससी का यहाँ पर पढ़ाई कर रहे होंगे, और भी आपके यार दोस्त मित्र फ्रेंड फैमिली वैमिली एंड ऑल वाले हैं, आप इनको वीडियो रिकमेंड करें। आपको अच्छा लग रहा है तब करें, जरूरी नहीं है, मैंने पहले कहा अच्छा लग रहा है तभी करें। आप उनको बताएं कि भाई देखिए आप इस प्रकार से कर सकते हैं। एक छोटा वीडियो उनके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है, उन्हें बोले कि इस प्रकार के वीडियो से वो जुड़े, बने रहें, देखें। और साथ ही साथ जो क्वेश्चंस आपको पूछा जाता है उसका भी आंसर करें कमेंट बॉक्स में। पहले एक तो आपको किस पर या किस टॉपिक पर आधारित वीडियो चाहिए वो बताएं। जैसे कि एक आंसर मैंने देखा था, एक कमेंट मैंने देखा था, एक बच्चे ने कमेंट किया था सर जनसंख्या पर आधारित बनाए, तो डेफिनेटली जो अगला वीडियो है यानी कि नेक्स्ट जो मैं लेकर आने वाला हूं वो जनसंख्या पर आधारित होगा, क्योंकि उन्होंने कमेंट किया। तो आप जब कमेंट करेंगे, आपके जो कमेंट्स आएंगे तो उसी पर आधारित हमारे जो वीडियोस होते हैं, मतलब ठीक है हम तो रेडी रहते हैं, हमारे पास बहुत सारी चीजें, बट हम कोशिश करते हैं कि आप सबको जो डिमांड हो हम उसको फुलफिल करें। कई बार ऐसा रहता है कि आप टाइम हो जाने के बाद आप कमेंट कर रहे हैं तो वो सही नहीं होता, फिर हमारे लिए भी मुश्किल हो जाता है। तो बेटर ये है कि आप देखें तुरंत यहाँ पर कमेंट करें। और जाते जाते एक प्रश्न का यह जवाब भी आपको यहाँ पर देते हुए जाना है। जैसे हमने बताया इन नदियों के उद्गम के बारे में आपको बताया, कुछ प्लेसेस के बारे में बताया। आपको बताना है कि शिवनाथ जो नदी है, ठीक है, वो किस स्थान पे, यानी कि शिवनाथ नदी जो है वो किस स्थान पे महानदी को ज्वाइन करती है, ये आप हमको कमेंट करके बताइएगा, और किस जिले में करती है ये भी आप कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, चलिए तो आप बने रहे हमारे साथ Competition Community के साथ। मिलेंगे हम किसी और वीडियो में। टॉपिक मैंने पहले ही बता दिया है, चूंकि डिमांड था तो हम सेंसस वाला टॉपिक, जनसंख्या वाला टॉपिक पर छत्तीसगढ़ के संदर्भ में अभी वीडियो लेकर आएंगे। तब तक बने रहे हमारे साथ। थैंक यू सो मच। जय हिंद।